साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Milton's ode on the morning of Christ nativity. इससे पहले हम एल पेंसेरसो और एल एलेग्रो के ऊपर एक वीडियो बना चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा। दोस्तों, उस वीडियो में बाई मिस्टेक 1645 बोलने के जगह पर 1945 हमने बोल दिया है, उसे थोड़ा सा ठीक कर लीजिएगा। चलो आज की वीडियो हम लोग शुरू करते हैं मिल्टन की ode on the morning of Christ nativity की। अगर हम बात करते हैं तो नेटिविटी ओड जो है वो लिखा गया John Milton के द्वारा। लिखा कब गया? 1629 में इसको लिखा गया। पब्लिश हुआ इन हिज पोएम्स, और ये पब्लिश कब करवाया गया था? तो इनका एक पोएम्स कलेक्शन था John Milton साहब जी का, ओके, जो कि 1645 में, उसमें इसको पब्लिश करवाया गया। तो ये लिखा गया रिटन 1629 में और पब्लिश हुआ 1645 में दोस्तों। इसके बाद हम लोग शुरू करते हैं on the morning of Christ nativity की अगर हम बात करते हैं तो is a nativity ode. क्या है on the morning of Christ nativity? एक नेटिविटी ओड है। रिटन लिखा गया किसके द्वारा लिखा गया? John Milton के द्वारा लिखा गया। कब लिखा गया? 1629 में इसको लिखा गया। और इसको पब्लिश कब करवाया गया था? तो इन हिज अपने एक हमने क्या बताया दी पोएम, इनका एक पोएम्स कलेक्शन था ऑफ मिस्टर John Milton, जो कि 1645 में इसको पब्लिश करवाया था दोस्तों। इसके बाद हम बात करेंगे इस पोएम में किसके बारे में जिक्र किया जाता है, किसके बारे में बताया जाता है दोस्तों। तो दी पोएम डिस्क्राइब्स, वर्णन करती, इस पूरी की पूरी पोएम में जो वर्णन किया जाएगा, बताया जाएगा, तो किसके बारे में? क्राइस्ट इनकारनेशन। इनकारनेशन का मतलब होता है दोस्तों अवतार लेना, कि जो जीसस क्रिस्ट थे उन्होंने अवतार लिया था, okay, and his overthrow of earthly and pagan powers. अब ये पैगन पावर्स क्या होता है? पैगन पावर आ, उनको कहते हैं जो मूर्ति के उपासक होते हैं, मूर्ति की पूजा करने वाले। हम ये भी कह सकते हैं साथियों कि जो on the morning of Christ nativity है, जो कि 1629 में John Milton के द्वारा लिखा गया, और ये लिखा किस में गया? The poems of mister John Milton का एक कलेक्शन था 1645 में जो कि पब्लिश हुआ था, उसी कलेक्शन में इस पोएम को पब्लिश करवाया गया था। और ये जो पोएम है On the morning of Christ nativity. Okay, ये John Milton का सबसे पहला ओड है, ध्यान रखना। इसके बाद John Milton ने आ, एक पोएम थी जो कि अगर क्वेश्चन इस तरीके से है John Milton की सबसे पहला ओड कौन सा है, तो ओ तो आपका पहला ओड किसको बताओगे, इसी को, यानी कि ode on Christ nativity. अगर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाए कि मिल्टन्स फर्स्ट पब्लिश्ड पोएम कौन सी है, तो ऑन शेक्सपियर बताओगे, जो कि 1630 में लिखी गई थी दोस्तों। अगला हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसमें हमने क्या बताया था कि कविता में ईसा मसीह के अवतरण के बारे में बताया गया, इनकारनेशन के बारे में, अवतार के बारे में बताया गया, और सांसारिक और जो मूर्ति पूजक शक्तियों को उखाड़ फेंकने के लिए, यानी कि उसको ओवरथ्रो, पृथ्वी से एकदम विलुप्त कर देने के लिए उनका जो है वर्णन किया गया। अब आगे हम लोग डिस्कस करेंगे the poem also connect the incarnation with Christ crucifixion, sorry crucifixion. तो जो क्रूसिफिक्शन का मतलब होता है सूली पर चढ़ाया जाना, इसका मीनिंग क्या होता है, सूली पर चढ़ाया जाना। तब देखो वहाँ पर क्या कहते हैं कि कविता में ईसा मसीह के जो अवतार था, अवतार के बारे में है और ईसा मसीह के सूली पर चढ़ाए जाने से रिलेटेड डिस्कशन किया गया है दोस्तों। और हम बता दें कि जो ये कविता है वो दो भागों में बटी हुई है। एक इसका इंट्रोडक्शन पार्ट है जिसमें शुरुआत के चार स्टेंजाज होते हैं, और इसका दूसरा पार्ट जो होता है वो क्या होता है, हिम्न होता है, एच बाई एम एन। ठीक है, हम बात करते हैं कि ये जो एक से पाँच तक स्टेंजा जो होते हैं इसके, उसमें जो क्रिस्ट क्राइस्ट होते हैं कि जन्म के समय उनके पैदा होने के उद्देश्य को परिचय कराते हैं। और क्राइस्ट का जो जन्म होता है वो 25 दिसंबर सर्दियों में होता है। उनके जन्म का उत्सव मानव को सजा से बचाना था और पृथ्वी पर शांति को लाना था। क्रिस्ट ने व्यक्ति के रूप में जन्म लिया। आगे कवि ये भी कहता है इस पूरी पोएम में कि जो क्रिस्ट के जन्म पर संसार में शांति फैल गई, गॉड फियर को नष्ट करने के लिए, इनके भगवान के प्रति डर को समाप्त करने के लिए क्रिस्ट के द्वारा पृथ्वी पर अवतार लिया गया। सभी जगह शांति थी, कहीं पर भी युद्ध का कोई शोर नहीं था, सारे युद्ध समाप्त हो गए, सीज हो गए। क्रिस्ट के जन्म की रात बहुत शांत थी, हवाएं शांत थी, समुद्र का और जो समुद्र था वो बिल्कुल भी दहाड़ना भूल गया था। तारे सभी अचंभित थे, वे सभी एक ही दिशा में घूर रहे थे। उनके जन्म पर स्वर्गीय ध्वनि की जा रही थी। तो ये कुछ जो है ode on Christ nativity के बारे में बताते हैं, पूरी पोएम के बारे में डिस्कस करते हैं। थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट और डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। John Milton का दी On the morning of Christ nativity है आल्सो नोन एज, किस नाम से जाना जाता है? नेटिविटी ओड के नाम से भी जाना जाता है। Is a poem, ये एक पोएम है अबाउट बारे में the birth of Christ, Christ यानी कि जो जीसस क्राइस्ट थे उनके जन्म के बारे में है। And also a poem about the birth of a poet. अर्थात नेटिविटी का मीनिंग ही होता है means, nativity means occasion of a person's birth. Okay, next, when Milton wrote, जब John Milton इस पोएम को लिख रहे होते हैं कब? सोलह सौ उनतीस में, तो उस समय John Milton की एज कितनी होती है? इक्कीस ईयर होती है। कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जब ode on a Christ nativity John Milton लिख रहे थे उस समय John Milton की एज कितनी थी? तो इक्कीस साल की थी। कितनी? इक्कीस साल की। और जब ये लिख रहे थे तो ये कौन से यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे? ये इनका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में उस समय पढ़ाई करते थे, स्टडी कर रहे थे और वहीं पर उन्होंने इस पोएम की रचना की। Sorry, not Oxford, Cambridge university, माफ़ करना दोस्तों। इस पोएम की रचना कहाँ? कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ते समय की थी। Had had not yet published a collection of poems. Okay, in many ways the Nativity Ode is about the poet preparation to the leap into the world and begin his career. माना जाता है कि ode on Christ nativity से ही इनके कैरियर की शुरुआत होती है दोस्तों, अपने कैरियर की शुरुआत करते हैं। अब थोड़ा सा कविता के रूप के यानी कि फॉर्म ऑफ द पोएम को देख लेते हैं। तो the poem is divided into two sections हमने बताया था। पहला सेक्शन इसका क्या होता है? हिम कहलाता है, which comprises the bulk of the poem, जिसमें टोटल सत्ताईस स्टेंजाज होते हैं। Is preferred by हा, जिसमें से प्रेफर किया जाता है फोर स्टेंजाज को एज अ इंट्रोडक्शन के रूप में दोस्तों। इसके बाद जो मिल्टन्स इंट्रोडक्टरी स्टेंजाज होते हैं उनके बारे में समझ लीजिएगा। आर सेवन लाइन ईच, प्रत्येक कितने सात लाइनों के होते हैं। Five line of iambic pentameter, पांच लाइनों में आयम्बिक पेंटामीटर होते हैं। और जो आयम्बिक पेंटामीटर होता है उसमें यूजिंग जो राइम स्कीम यूज की जाती है वो किस तरीके से, ए बी ए बी बी, और लास्ट में जो फाइव लाइन के बाद में लास्ट में फॉलोड बाय या राइमिंग कपलेट, एक जो है राइमिंग कपलेट लगा होता है। कपलेट का मतलब होता है दोहा। दी फाइनल लाइन, और जो फाइनल लाइन होती है स्टेंजा की, प्रत्येक स्टेंजा की, वो काय में लिखी जाती है, आयम्बिक हेक्सामीटर में लिखी जाती है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रहेंगी, ठीक है। इसमें कुछ गॉडेस को आह्वान किया जाता है दोस्तों। तो लिस्ट ऑफ बेकन या पैगन गॉड्स। अब पैगन गॉड्स कौन-कौन होते हैं? अपोलो, अपोलो, अपोलो के बारे में समझ लीजिएगा, ये ग्रीक या रोमन यंग सोलर गॉड कहलाते हैं, गॉड ऑफ लाइट भी इन्हीं को कहा जाता है, अपोलो के ही, अपोलो को ही, ठीक है। Truth and prophecy, god of okay archery, medicine and healing, god of music, poetry and the arts. अगले कुछ और गॉड्स भी हैं जैसे अनुबिस हैं, okay Egyptian god of the death कहला, डेड कहलाते हैं। एटिन जो हैं वो Egyptian supreme god solar deity कहलाते हैं। और ब्रह्मा जो हैं ये हिंदू क्रिएटर गॉड कहलाते हैं, इनके बारे में तो आप जानते ही होंगे, ये भी पैगन गॉड कहलाते हैं। और क्वाइटे जो होते हैं वो first nations okay trickster god कहलाते हैं। तो ये कुछ गॉड के बारे में इस पोएम के बारे में जिक्र किया गया जिसमें अपोलो को उन्होंने बताया है, अपोलो के बारे में याद रखना है ये कौन थी। तो अब हम इस पोएम पर आधारित कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को लगा लेते हैं दोस्तों। चलो लगाते हैं। सबसे पहले who was the prince of light? Prince of light किसको कहोगे? क्रिस्ट के लिए, जीसस क्राइस्ट यानी कि प्रिंस ऑफ लाइट कहलाएँगे। इस पोएम की बात कर रहे हैं। दूसरा, और गॉड ऑफ लाइट कौन थे? गॉड ऑफ लाइट किसको कहा जाता है? अपोलो को। दूसरा हम बात करेंगे second, which biblical event does Milton include in the nativity ode. हम पहले भी बता चुके हैं नेटिविटी ओड के बारे में कि जो मिल्टन का नेटिविटी ओड है उसमें किस बाइबल की घटना का को शामिल किया गया है। बिब्लिकल इवेंट का मतलब होता है बाइबल की कौन सी घटना को इंक्लूड किया है मिल्टन ने, तो कौन सी घटना को इंक्लूड किया है दोस्तों, यानी कि दी फाइनल जजमेंट के लिए। किसको? दी फाइनल जजमेंट को दोस्तों। दोस्त तीसरा क्वेश्चन हमारा कौन सा है? Who is the dragon? Dragon कौन होता है? बेल्जीबब, मार्स, सैटन या अपोलो? बेल्जीबब जो है वो सटन कहलाता है, सटन का मतलब होता है शैतान। ड्रैगन कौन है? अगला ड्रैगन हो गया सटन यानी कि शैतान। और next question, who is Apollo? Apollo कौन कहलाते हैं? तो अपोलो ध्यान रखना इस पोएम में कौन है? Greek god of poetry, Greek god of poetry Apollo, इन चार ऑप्शंस में। अगला, what is a muse? Muse किसको कहते हैं? म्यूज जो है वैसे तो ज्ञान की देवी को कहा जाता है माँ सरस्वती के लिए। Okay, a Greek goddess who inspires poetry. यहाँ पे जो है म्यूज कौन है? तो एक ग्रीक गॉडेस ने इनसाइड पोस्ट यानी कि हु इंस्पायर्स पोएट्री, जो पोएट्री को क्या करती हैं, इंस्पायर करती हैं। छः नंबर का विच इवेंट अक्योर्स, कौन सी घटना अक्योर होती है, घटित होती है ईसा मसीह के जन्म के बाद, after the birth of Christ, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के बाद कौन सी घटना घटित होती है? तो कौन सी घटना घटित होती है ईसा मसीह के जन्म के बाद? Angel sings in a chorus, जो एंजल होते हैं, ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा। एंजल होते हैं देवदूत, वो सिंग गाते हैं, इन अ कोरस समूह गान करते हैं। ठीक है, कब? ईसा मसीह के जन्म के बाद उनके जन्म की खुशी में जितने भी एंजल्स होते हैं, देवदूत होते हैं, वो कोर यानी कि सिंग इन अ कोरस एक समूह गान करते हैं, यानी कि समूह में गाते हैं दोस्तों। अगला seven number, how old was Milton when he wrote the nativity ode. Most important questions है, ध्यान रखिएगा कि how old was Milton, Milton कितने साल के थे जब उन्होंने नेटिविटी ओड को लिखा था? तो वो 21 साल के थे, क्योंकि ऐसे अंदाज़ा लगा सकते हो इनका 1608 में जन्म हुआ और इन्होंने नेटिविटी ओड को लिखा 1629 में, तो आप इसके डिफरेंस से पता लगा सकते हो उस समय इनकी एज कितनी थी, 21 साल दोस्तों। क्लियर है। Next, where did the nativity ode appear, कहाँ सबसे पहले नेटिविटी ओड जो है किस में पब्लिश होता है? Milton's first collection of poem, वो फर्स्ट कलेक्शन ऑफ पोएम क्या होता है? जो इनका फर्स्ट कलेक्शन ऑफ पोएम्स होता है 1645 में, उसमें पब्लिश होता है। तो जो नेटिविटी ओड है वो कौन क्या है? फर्स्ट पोएम है दोस्तों। उस कलेक्शन में ये क्या है? फर्स्ट पोएम है। क्लियर है। अगला हम लोग डिस्कस करेंगे 9 नंबर पे। अगर हम 9 नंबर पे बात करते हैं, व्हाट मेजर इवेंट, कौन सी बड़ी घटना घटित हुई, was about the begin, okay, when Milton wrote the nativity ode. जब मिल्टन ने नेटिविटी ओड को लिखा था तब कौन सी बड़ी घटना शुरू होने वाली थी, स्टार्ट होने वाली थी? तो इंग्लिश सिविल वार। याद रखिएगा इंग्लिश सिविल वार। कौन सी बड़ी घटना? English civil war. अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 10, मिल्टन कंपेयर करते हैं दी म्यूजिक को at played at Christ, Christ birth to, यानी कि मिल्टन ने उस संगीत की तुलना की है जो ईसा मसीह के जन्म के समय प्ले किया जाता है, बजाया जाता है। तो कौन सा? The music that played when the world was created. कौन सा? फिर रिपीट कर देते हैं, the music that played when the world was created. ये वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। ठीक है, the music that played, the music that played, clear है, याद रखना इस वाले को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या है? Milton tells his muse to, जो John Milton होते हैं वो अपने म्यूज को यानी कि क्या बताते हैं, तो क्या बताते हैं, किसके बारे में बताते हैं? Take his hymn to the infant Christ. किसके बारे में बताते हैं? Take his hymn to the infant Christ. ये वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। ओके, जानकारी प्राप्त करने के लिए हिम्न को। अब आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, इमीडिएटली तुरंत, आफ्टर द क्राइस्ट बर्थ, ईसा मसीह के जन्म के तुरंत बाद क्या होता है, कौन सी घटना घटित होती है? जितने भी बार होते हैं, युद्ध होते हैं, वो सभी बंद हो जाते हैं, सीज हो जाते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? लास्ट वाला, ऑल वॉर्स, सभी युद्ध। सीज का मतलब होता है बंद होना, बंद हो जाना। जैसे हम लोग नहीं कहते हैं आज हमारी गाड़ी सीज कर दी या इस फैक्ट्री को सीज कर दिया, यानी कि जितने भी युद्ध होते हैं वो सभी बंद हो जाते हैं दोस्तों। तेरह नंबर पर देखिएगा, who was the king of England, England का राजा कौन होता है? एट द टाइम, उस समय Milton wrote the nativity ode. Thirteen number कहता है उस समय इंग्लैंड के राजा कौन थे जब John Milton ने नेटिविटी ओड, नेटिविटी ओड को लिखा। तो जब John Milton ने नेटिविटी ओड को लिखा उस समय इंग्लैंड के राजा किंग चार्ल्स फर्स्ट थे। ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा, किंग चार्ल्स फर्स्ट दोस्तों। फोर्टीन्थ नंबर की बात करें, at the time Milton wrote the nativity ode he was a an. अब देखो यहाँ पर समझिएगा, जिस समय John Milton ने नेटिविटी ओड को लिखा था तो उस समय ये सेलिब्रेटेड पोइट बन चुके थे।
या बहुत ही ज़्यादा सेलिब्रेटेड पम्पलेटर थे या फेमस पॉलिटिशियन थे। उस समय तो ये पढ़ाई कर रहे थे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में, और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ते पढ़ते इन्होंने इन पोएम्स, आ, इस ओड की रचना की थी। तो उस समय इनको कोई नहीं जानता था, ये एक अननोन पोइट थे और इसी ओड से इन्होंने अपने कैरियर की यानी कि पोएटिक कैरियर की शुरुआत की। तो लास्ट वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, ठीक होगा दोस्तों, अननोन पोइट। पंद्रह नंबर की अगर हम बात करें, Milton wrote the Nativity Ode in, Milton ने नेटिविटी ओड को कब लिखा, तो सोलह सौ उनतीस में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। John Milton का सबसे पहला ओड कौन सा है, सोलह सौ उनतीस, और पब्लिश्ड पोएम कौन सी है इनकी, ऑन शेक्सपियर। ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ, सॉरी not उन्नीस सौ, बाई मिस्टेक मेरे मुंह से निकल जाता है उन्नीस सौ, आप सोलह सौ तीस में ऑन शेक्सपियर, ओके, और सोलह सौ उनतीस में नेटिविटी ओड John Milton के द्वारा। अगला हम लोग डिस्कस करेंगे सोलह नंबर पर, some sections of the Nativity Ode resemble. Resemble का मतलब होता है लुक लाइक, के समान दिखना, के जैसा दिखना, ओके, हम शकल समझो। मिल्टन्स लेटर इपिक पोइम, थोड़ा इसको ध्यान से समझिएगा। जो नेटिविटी ओड है वो John Milton के बाद की कौन सी कविता से मिलता जुलता है, कौन सा महाकाव्य लिखा था जिससे इनकी ये नेटिविटी ओड जो है वो मिलती जुलती है, तो कौन सी है? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपका क्या है, सही है, पैराडाइज लॉस्ट। पैराडाइज लॉस्ट में नेटिविटी ओड से भी थोड़ा बहुत जैसे इसके कैरेक्टर मिलते हैं, ओके। तो यहाँ पर अगला नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे सत्रह number, Milton draws from the conventions of poetry in the Nativity Ode. Milton ने नेटिविटी ओड में कविता के सम्मेलनों को, कन्वेंशंस को आकर्षित होते हैं किन चीज़ों से? आ, सत्रह नंबर का ऑप्शन क्या होगा आपका, epic, epic poetry, conventions of epic poetry. Milton draws from the conventions of epic poetry in the Nativity Ode. अगला अठारह नंबर पे, what is the final scene in the Nativity Ode. Nativity Ode का जब आप नेटिविटी ओड को पढ़ रहे होते हो तो नेटिविटी ओड का फाइनल सीन कौन सा है, आपको ये बताना है।
अगला क्वेश्चन है, what is the final scene in the nativity ode. Nativity ode का फाइनल सीन कौन सा होता है, अंतिम सीन कौन सा होता है? तो a fleet of, fleet means होता है, अ, जहाज़ों का बेड़ा, F L double E T fleet, fleet means जहाज़ों का बेड़ा, of angels surrounded the Christ in the manger. Manger means क्या होता है? बेसिकली नाद या कोई बड़ा सा बर्तन। ओके, मेंजर नाद नहीं होता है जिसमें जानवर जो हैं चारा डाल देते हैं और नाद में खाते हैं, उसको मेंजर कहते हैं। तो ये वाला थर्ड वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। 19 नंबर पे अगर हम बात करें, what event occurs in the introduction of Milton's hymns. Milton के हिम्स का मतलब होता है वैसे तो भजन करना, किसी को याद करना, और आप तो जानते हो कि John Milton जो हैं वो शुरुआत से ही रिलीजियस नेचर के रहे थे। तो मिल्टन के जो, आ, उन्होंने कहा what event occurs in the introduction of Milton's hymn, तो Milton sends his muse to the manger. जो मिल्टन होते हैं सेंट्स भेज देते हैं, किसको भेज देते हैं? His muse, अपनी म्यूज को टू the मेंजर। ओके, ये वाला ऑप्शन आपका 19 नंबर पे क्या होगा, सही होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, मिल्टन एक्सप्लेन करते हैं how Christ, Christ died. Milton ने एक्सप्लेन किया है, मिल्टन बताते हैं कि ईसा की, ईसा मसीह की मृत्यु कैसे हुई। चार ऑप्शन फिर आपके सामने हैं कि ईसा मसीह की मृत्यु कैसे हुई, तो रिडीम आवर सिंस कैसे हुई, टू रिडीम आवर सिंस, ध्यान रखिएगा, टू रिडीम आवर सिंस यानी कि 20 का एकदम अंतिम, हमारे पापों को कम करके, अप, ओके, अपने पापों को, हमारे पापों को कम करके। टू रिडीम का मतलब होता है कम करना, आवर सिंस हमारे पापों को कम करके। अगला, Milton compares angels to, John Milton होते हैं वो देवदूतों की तुलना किससे करते हैं? तो जो John Milton होते हैं इस पोएम में एंजल्स की तुलना जो करते हैं वो किससे करते हैं? स्क्वाड्रन से, स्क्वाड्रन से, ठीक है, किससे करते हैं? स्क्वाड्रन से। अगला, Christ was born during which season. इस पोएम में जीसस क्रिस्ट का जन्म कौन सी सीजन में बताया गया है? ईसा मसीह का जन्म के समय कौन सा सीजन था? तो आपको आंसर देना है विंटर सीजन में। शुरुआत में ही पहली पैराग्राफ में स्टार्टिंग में ही बताया गया है विंटर सीजन दोस्तों। अगला 23 नंबर पे at Christ birth, Jesus Christ के जन्म के समय नेचर is, nature बड़ी असेम्ड होती है, ए वाला ऑप्शन सही होगा, बड़ी शर्मिंदा होती है। अगला 24 नंबर पे मिल्टन शेफर्ड टॉक अबाउट, जो मिल्टन के शेफर्ड होते हैं वो टॉक अबाउट किसके बारे में बातचीत कर रहे होते हैं? Their lovers, अपने लवर्स के बारे में दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अंतिम question of this video, Milton describe, Milton describe करते हैं हाउ, कैसे, आफ्टर द फाइनल जजमेंट, वो जो फाइनल जजमेंट होता है, मिल्टन ने बताया कि अंतिम निर्णय के बाद किस तरीके से, तो earth will be destroyed, earth will be destroyed, ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको थोड़ी सी भी जानकारी दुरुस्त की हो या जानकारी में थोड़ा सा इजाफा किया हो, तो दोस्तों आ, लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत साथियों।